नमस्कार दोस्तों मैं मुकेश आपका फिर से स्वागत करता हूँ दोस्तों टाइटल से आपको समझ में आई गया होगा पुझे राजन जी महाराज का बजन है राम कथा सुनकर जाना तो सबसे पहले हम स्वरों को समझे तो याद करिए खमाज फाट जिसके अंदर नी कोमल क जब आवरों में आएंगे तो चलिए हम शुरू करते हैं मैंने सागापा ले रखा है हो जीवन का निशिकर्स यही है पाधा सासा नी नी धापा पाधा सासा नी नी धापा प्रभू प्रेम में पानी धापमा लग जाना मापा मगर्सा देखिए स्लोली जीवन का निशिकर्स यही है प्रभू प्रेम में लग जाना आओ सब मिल बैठो प्यारे गागर रे गारे रे सासा आओ सब मिल बैठो प्यारे यहां से सीधा पावर राम कथा पाधा मा राम कथा सुन कर जाना पाधा मा पाम गर्सा बस मैं एक ठीक ठाक स्पीड में आपको ले के जाता हूँ वापस से जाईए जीवन का निशकर्स यही है प्रभू प्रेम में लग जाना आओ हम आओ सब मिल बैठो प्यारे राम कथा सुन कर जाना आओ सब मिल बैठो प्यारे अरे राम कथा सुन कर जाना आओ सब मिल बैठो प्यारे अंत्रा की बात करें तो अंत्रे की शुरुआत होती है मां से और यहां पर नी शुद्ध और नी कोमल दोनों का प्रियोग होगा हो राम कथा की पावन गंगा अविरल बेहती जाए देखें इसको अच्छे से राम कथा की पावन गंगा दोनों का प्रियोग है सानी धानी दा पापा मा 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 गा मा पापा दा पादा सानी धानी दा पापा राम कथा कि ही अविरले राम कथा कि ही पावन गंगा अविरले बेहती जाए बस अगली लाइन भी सेम है और उसके बाद में पिरामा ने जो जीवन का निशकर्स है वैसा का वैसा करना है अगली लाइन और बताता हूँ मैं दोनों को शामिल करके बिल्कुल स्लोली राम कथा की पावन गंगा अवीरल बेहती जाए ओओ धानी पाधा अवीरल बेहती जाए प्रेम भाव की शीतल लहरे बीतर तक नहलाए ओओ बीतर तक नहलाए दो बार है ओओ बीतर तक लहराए ओओ बीतर तक नहलाए और फिर कुछ बाते हैं सुनने लायक जीवन का निशकर्स यही है उसी अंदाज में है कुछ बाते हैं सुनने लायक कुछ बातें गुन कर जाना पानी दा पामा पामा गरसा कुछ बाते हैं सुनने लायक कुछ बातें सुन कर जाना आओ सब मिले बैठो प्यारे अरे राम कथा सुन कर जाना जीवन का निशकर्स यही है प्रभू प्रेम में लग जाना आओ सब मिले बैठो प्यारे राम कथा सुन कर जाना आओ सब मिले बैठो प्यारे